देखिए, this is not the first time कि एक ही फैमिली से दो अलग-अलग व्यक्तित्व किसी अलग-अलग विचारधारा के साथ जुड़े हों, और ये स्वाभाविक सी बात है कि आप अब हमारे हाथ को ही ले लीजिए, जो पाम है उसकी हमारी उंगलियां हैं पांचों के पांचों, वो भी इक्वल नहीं है, वो भी एक समान नहीं है। तो ये एक जो विचारधारा है उसकी बात है कि वो किसी अलग विचारधारा, अलग पार्टी, अलग उनका जो नेतृत्व है उनसे प्रभावित होकर किसी और पार्टी के साथ जुड़ी हुई हो, तो वो अपना काम कर रही है और मैं किसी अलग पार्टी, अलग विचारधारा, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से जुड़ी हुई हूँ, तो मैं अपना काम कर रही हूँ। तो वही एक है कि वो अपनी तरफ से अपनी ड्यूटीज़ कर रही है, मैं अपनी तरफ से अपना कार्य आगे बढ़ा रही हूँ। माहौल इतना हाइपर है कि पीक है इलेक्शन मोड का, जो अभी पीक टाइम चल रहा है, तो डेफिनेटली ऐसा टाइम नहीं मिलता कि एक दूसरे के साथ बैठ के आराम से चर्चा करें कि ये है ये है, because बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम है। लोगों तक पहुंचना मेरा एक अभी मेन फोकस है कि जितना हो सके उतना मैं लोगों के बीच में जाके भारतीय जनता पार्टी का जितना भी विश्वास है लोगों में वो बढ़ा सकूं। तो वही एक बात है और वही मैं दिमाग में लेके चल रही हूँ। तो अभी ये चीज़ सारी चीज़ों के लिए टाइम नहीं है, मुझे जो करना है उसमें ज़्यादा केंद्रित होके मैं आगे बढ़ रही हूँ। 2019 में भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन मैंने किया, तभी से लेके अभी तक मैंने 200 जितने गांव हैं वो मैं घूमी हूँ। खास करके Jamnagar के जितने भी आसपास के गांव हैं वहाँ जा जा के स्त्री सशक्तिकरण, नारी जागृति का जो एक कैंपेन मैं चला रही थी, वो इसी बात को ध्यान में रखते हुए था कि मेरा ये मानना है कि कोई भी घर में अगर महिला जागृत है, महिला सशक्त है, तो वो भावी पीढ़ी के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है। क्योंकि निरंतर अगर हमारी भावी पीढ़ी की बात करें तो वो ज़्यादा से ज़्यादा माँ से सीखते हैं, क्योंकि घर का पूरा जो नेतृत्व है वो एक लेडी के ऊपर डिपेंडेड होता है, एक महिला के ऊपर डिपेंडेड होता है। वो अपने बच्चों को सिखाती है, वो अपने बच्चों को समझाती है, आने वाले फ्यूचर के लिए वो तैयार करती है। क्योंकि गुजराती में एक कहावत भी है कि एक जो शिक्षित माता है ना वो सौ जितने शिक्षकों की गरज है वो पूरी करती है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए सशक्तिकरण मेरा पहला जो है वो मुद्दा रहा है। वो आर्थिक तौर पे, मानसिक तौर पे, शारीरिक तौर पे और राजकीय तौर पे कैसे महिलाओं को इंडिपेंडेंट, स्ट्रांग और एम्पावर किया जाए, वो जो थॉट है उस उसके ऊपर मैं डेफिनेटली फोकस कर रही हूँ। हमारे देश की जितने भी शादीशुदा कपल हैं, ठीक है, तो लग्न व्यवस्था का मतलब ही ये है कि एक दूसरे का पूरक बन के आगे बढ़ना। फैमिली जब होता है तो उनके सपोर्ट के बगैर कोई भी चीज़ या कोई भी सफलता आप हासिल नहीं कर सकते हो। जैसे कहा जाता है कि पुरुष सफल हो तो उसके पीछे एक महिला का जो हाथ है, वो भाग है, वो सेक्रीफाइस है, वो बहुत ही अहम होता है। अ, मेरे लिए बहुत ही भावुक क्षण था जब हम फॉर्म भरने गए और वो मेरे साथ में थे, तो वो बहुत ही एक इमोशनल एक एक फील होता है जो मैं शब्द में नहीं बता सकती, बट डेफिनेटली यस कि एक दूसरे के साथ चल के, क्योंकि मैं अपने माध्यम से, हमारे माध्यम से मैं कहीं ऐसे कपल को वो भी एक इंस्पिरेशन पूरा करना पूरा करना चाहती हूँ, देना चाहती हूँ कि जो महिला आगे बढ़ना चाहती है, उनके कुछ ड्रीम्स हैं, उनके कुछ सप, सपने हैं जो वो शादी करके भी पूरा कर सकती है। तो हस्बैंड का जो एक अहम रोल होता है, हस्बैंड का एक जो अंडरस्टैंडिंग होता है और सपोर्ट होता है, वो बहुत ही अलग और बहुत ही सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है। Gujarat की जनता है, आज तक के इतिहास में ट्राईपोलर इलेक्शन मोड को कभी उन्होंने एक्सेप्ट ही नहीं किया है। कोई ऐसी पार्टी है जो अभी Gujarat में आई नहीं है बट आने का दावा कर रही है, विकास किया नहीं है, विकास के दावे कर रही है। तो ये जो थिंग है ना, ये बहुत ही प्रैक्टिकल और सीधा हिसाब है इसका। तो आप अगर कुछ आपने करा नहीं तो लोग आप, आपके ऊपर विश्वास कैसे करेंगे? और जो भारतीय जनता पार्टी है वो अभी विकास के कार्य Gujarat में आप देखो कि नरेंद्र भाई मोदी जब सीएम थे तब से लेके आज तक इतना ज़्यादा ड्रास्टिक जो चेंज हुआ है, इतना ज़्यादा जो Gujarat मॉडल है वो विश्व में दिया जाता है, मॉडल दिया जाता है कि ये एक आदर्श स्टेट के माध्यम से हमें डेवलप इस स्टेट को ध्यान में रखते हुए बाकी स्टेट को करना है। तो ये जो विकास की जो गाथा है वो ऑलरेडी निरंतर भारतीय जनता पार्टी के अंडर हो रही है। तो डेफिनेटली लोगों का विश्वास ऑलरेडी उन पे प्रस्थापित है। और रही बात ट्राई ट्रायंगुलर वो जो इलेक्शन मोड की, तो वो एक्सेप्ट ही नहीं करती भारतीय जनता पार्टी और Gujarat की जनता एज वेल। तो ये कोई है ही नहीं, इलेक्शन मोड है तो भारतीय जनता पार्टी अपने विकास के मंत्र के साथ, अपने जनता के भरोसे के साथ स्ट्रांगली आगे बढ़ रही है। डबल इंजन की सरकार के माध्यम से Gujarat के विकास के पथ में जो भी कार्यरत हैं, ऐसे हमारे माननीय मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल, सी आर पाटिल जी और Jamnagar के जितने भी संगठन के कार्यकर्ता भाइयों बहनों हैं और ख़ास करके Jamnagar की जनता कि उनके विश्वास के आधार पर मुझे आज एज ए प्रत्याशी चुना गया है। तो डेफिनेटली यस कि एक जो विश्वास है, और आपने जो बोला कि सेलिब्रिटी, तो ये एक मेरे लिए इस हिसाब से हेल्प करता है कि मैं Ravindra Jadeja जी की वाइफ हूँ, तो सेवा के भाव से पहले मैं कर रही थी सेवा वो ट्रस्ट के बैनर से एज ए कार्यकर्ता के तौर पे कर रही थी। अब जाके मुझे पार्टी में चुना गया है एज ए उम्मीदवार के तौर पे, तो डेफिनेटली सत्ता के माध्यम से, सत्ता के मंच से मैं एक जो सीमित वर्ग का मैं कर रही थी उससे हटकर, उससे आगे बढ़कर एक बहुत ही मास का, बहुत ही ज़्यादा लोगों का मैं कुछ अच्छा कर पाऊँगी। पर्टिकुलरली सरकारी जो भी स्कीम्स हैं, केंद्र सरकार राज्य सरकार के जो भी स्कीम्स हैं उन तक पहुंचाना। Jamnagar एक महानगर है और मेरी जो सीट है वो 78 नॉर्थ यानी कि सिटी की सीट है, तो डेफिनेटली महानगर से लेके स्मार्ट सिटी बनने तक की जो जर्नी है वो हमें तय करनी है, लोगों के साथ तय करनी है, लोगों के बीच में रह के तय करनी है।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.